नमस्का दोस्तों मैं वेवव आपको होरीजोन एकडेमे स्वागत करता हूं आज का जो वीडियो इस टूडियो में मैं आपको आइच्पी के जो एमसे क्यूज ए मतलब आपजिक्टीव क्वेश्टेंस हैं उसके बारे में मैं डिसकस करना हूँ करने वाला हूँ यह वीडिय कि कितने आते हैं मैं आई प्पिके ये मैंसी कि बनाने वाला हूं उसके बाद आगर कुछ जी स्कीम के कमेंट आए टो जी स्कीम के भी म्टीञक्टू के रहेंगे एम अड़ास चर्ण प्रोसेस के रहेंगे मेजरमेंट करेंगे बनाने के लिए तैयार हूं लेकिन मुझे hydraulic system है तो उसमें loss किस वज़े से होता है आपका जो पांप energy यह करूरा है तो उसका Lawrence किसकी में होता है आपका loss होता है आगर आपकाừ यह पाइप का वो long रहा उसके बाद pipe में अगर fiction जयादा है तो भी हो सकता है type of fluid कुन सा use कर रहे और यह वगर उसके बाद कुश्रिव ना चाहिए कि कुश्रिया उसके और कुशनिंग बैंट होसे ह denkt कभी कचा नीडर कि यह तो होता क्या है यहां से और यह जाता है तो पिस्तन नीचे बाइगा इंस्ट्र को जाएगा इंदर 수 तो तो और यहां से और यह एक पुजिशन जन फूल करेंगा और में पिर जो शोडल प्रसिंट्न जोड़ करता है क्योंकि वहां पे जाके वह हीट ना करें इसलिए इसको क्या कहते है कुश्णिंग के लिए एक स्कुरू आइज्जेस्मेंट वगर रहता है फिर जो आपका पिस्तन ही यहां से यहां दक फास्राइबल करेंगा फिर आगे स्लोर करेंगा उसको कुश्णिंग करते तो कुशनिंग में क्या है कि आपके दोनों भी होते हैं आपके पिस्टन का स्पीड इंक्रीज भी होता है और डिक्रीज भी होता है अभी मांटींग का क्वेचिन है कि आपको पता है कि जो सिलेंडर है आपका सिलेंडर किस-किस पर माउंट होता है क्लेवीस माउंटिंग रहती है ट्रुनियन माउंटिंग होती है क्लेवीस ट्रुनियन सर्कुलर फ्लांज और एल ब्रैकेट टाइप ऐसे चार टाइप क्या आपकी माउंटिंग है वो आप एक बुक में देख सकते हो अब यह डाइमेटर और पिस्टन रॉड किस पर डिसाइड होता है कि यह जो पिस्टन रॉड का डाइमेटर है आपका डी कैसे डिसाइड होता है आपका आपके सिलेंडर के ऊपर लोड कितना है ठीक है आपका बोर डाइमेटर कितना है बोर डाइमेटर लेंथ अप स्ट्रोक कितना है उसके उपर क्या होता हैं तर्वॅष शियंडर की तो आपको सिलेंडर का डार्व मापके सामने आना चाहिए कि जो हाइवाज रहते हैं या ट्रॉक्स जाते हैं उसके एक साइड में क्या होता है एक सिलेंडर रहता है वो क्या करता है आपके जो पीछे की लॉरी रहती है तो यह जो टेलिस्कोपिक सिलेंडर है उसके बारे में तीन-चार सिलेंडर की जो लेंद रहेगी वो क्या होती है नॉर्मल सिलेंडर जो रहते आपके उससे क्या होती है वो कम होती है यह क्वेशन आ सकता है कि लेंद ऑफ टेलिस्कोपिक सिलेंडर सिलेंडर की लेंडर क्या होती है फिर उसके बाद टेलिस्कोपिक सिलेंडर में क्या होता है एक पिस्टन दूसरे पिस्टन एक दूसरे को ऐसे है यह ब insufficient क्या होती है पिर उसके बाद इंटर्ण इन आगेर पंप जो दूसरे को मेंची होती है पिर उसके बाद के इंटरनल गिरपंप जो तो internal gear pump है आपका उसमें internal leakage क्यूं होता है पहले बात तो यह देहन में आपको रखना है कि hydraulic system जितनी भी hydraulic system है उसका initial cost ज्यादा है उसके साथ उसका maintenance cost भी ज्यादा है क्यूं है क्यूंकि आपको अगर pressure develop करना है तो आपके जो parts है वो एकदम precise manufacture चाहिए अगर आगर parts precise manufacture हुए तो उसके ultimately cause भी बढ़ जाती है तो internal gear pump में leakage क्यूं होता है उसके अगर tolerance आपका ज़्यादा रहा तो उसके वज़े से leakage होता है mean rotation of gear in internal gear pump ठीक है अभी internal gear pump में rotation कैसा होता है same direction में internal gear pump आपको diagram सामने आने चाहिए आपकी 1 gear है और यह gear है तो क्या होते यह गरे we don't got us from का धूसरा जो कि मतलब एक internal gear रहे है का external गेर रहेगा वो भी क्या होते है सेम डारेक्शन में रोटेट होते हैं अगर आपको एखेदे पंप गेर पंप का डिस्चार्ज कंटीनियोस रखना है या स्मूथ करना है आपको तो कैसे करोगे आप उसके नंबर आफ टीथ आपको क्या करने पड़ेंगे इंक्रीज करेंगे करने तो इसको क्या करना है या स्मूथ करना है तो आप क्या करोओ जो टीथ्थ आपके जो bench होते और unmash होते इसके रखना हो जाएगा तो था एक गयर को क्या होता आपने करनेक्ट के ऊहरे लहें और यह रोटे्ट होते है रोटेत होते है। आपके मेश और अन्मेश होते हैं तो है तो लिभक टीनिus लिख को इसके वाज़ेशक्ष क्या होता है है यहां पे रहें फॉक्रेट हो जाता है यह इसका important point है कि dis engagement of tooth इसका वह जैसे vacuum create होता है principle of gear pump यह जो gear pump का principle क्या है कि यह opposite direction में rotate होते हैं internal gear pump same direction में यह opposite direction में gears gear pump जो है इसका displacement कैसा है fix displacement मतलब इसको आप कुछ change नहीं कर सकते हो जैसे swash plate रहता है ठीक है उसमें क्या है आपा डिश्चार्ज को जाता है लेकिन यहां पर आपका डिश्चार्ज कैसे फिक्स कि अभि कैमरिंग जो है आपकी अन्बैलंस व्याने पम की उसका शेप कैसा एक question आ सकता है कि वह शेप कैसा है राउंड है ठीक है अभी आप बताओ मुझे कि ये वीडियो कैसा लगा, इसमें क्या इंप्रूमेंट हो सकती है, ठीक है, थैंक यू